स्वागत एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ पे बात करने वाले हैं यॉर्कशायर और डर्बीशायर के बीच में जो टी ट्वेंटी ब्लास्ट का मुकाबला खेला जाने वाला है, इसके बारे में फुल प्रीव्यू लेके आए हैं। पूरा वीडियो देखेंगे तो खुद से अपनी एक विनिंग टीम बना पाएंगे, क्योंकि इस वीडियो में आपको प्रॉपर इन्फो और गाइडेंस शेयर किया जाएगा हर एक प्लेयर के बारे में डिटेल्ड एनालिसिस, कौन सा प्लेयर किस सिचुएशन में आपके लिए अच्छा पिक हो सकता है, नहीं हो सकता है, कौन से खिलाड़ी आज ग्रैंड लीग में अच्छे पिक रहेंगे, कौन से खिलाड़ी आज स्मॉल लीग के लिए अच्छे पिक है, कौन है ट्रम्प पिक्स जो आज आपके गेम चेंजर बन सकते हैं। तो ऐसे बहुत सारे इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, बस आपको पूरा वीडियो देखना है विदाउट स्किप किए। और इस वीडियो के बाद कोई फर्दर अपडेट आती है आफ्टर टॉस के बाद कोई ऐसी न्यूज़ जो आपकी जो फाइनल टीम में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, तो वो सारी चीज़ें ना हम आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे इन्फॉर्म करते हैं बिल्कुल फ्री में। तो टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाओ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक है, फटाफट जाओ जुड़ जाओ। अब दोस्त जो ये मैच है वो खेला जाएगा हेडिंगले लीड्स के ग्राउंड पे, चार बजे ये मुकाबला स्टार्ट हो जाएगा। देखो हेडिंगले लीड्स का विकेट होता कैसा है, जनरल जो टिपिकल नेचर रहता है, ओवरऑल बैटिंग के लिए अच्छा विकेट रहता है। स्टार्टिंग में थोड़ा इनिशियल मूवमेंट मिलता है, उसके बाद जब स्पिनर जो विकेट टेकिंग स्पिनर है या जो विकेट टू विकेट गेंद रखते हैं ना, उनको विकेट मिलने के चांसेस रहते हैं। अगर आप देखेंगे इस वैसे पहले डोमेस्टिकली अगर आप देखोगे ओवरऑल वन सेवेंटी नाइन का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर है, बीस बार एक सौ नब्बे के पार गया सत्तावन मैचेस में से, यानी कि यहाँ पे रन अच्छे बनते हैं अगर खुद बल्लेबाज खराब ना खेले तो। इस टूर्नामेंट में दो मुकाबले खेले गए, दोनों मुकाबले फर्स्ट बल्लेबाजी करने वाली टीम जीती है। एवरेज फर्स्ट फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर दो सौ छह, सेकंड इनिंग का एवरेज स्कोर एक सौ पचासी का है। वहीं स्पिन ने पाँच तो पेसर्स ने सत्रह विकेट निकाले हुए हैं। अगर आप देखेंगे ना कि जो दोनों मैच खेले गए हैं वो देखो यहाँ पे एक मैच में दो सौ सत्रह, एक मैच में एक सौ पचानवे। द हंड्रेड के भी यहाँ मुकाबले खेले गए थे तो हंड्रेड बॉल्स का होता है, वहाँ पे एक सौ सत्तानवे का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर, सॉरी एक सौ सत्तावन का, सेकंड इनिंग का एक सौ चौवालीस का। स्पिन ने बारह तो पेस ने चौबीस विकेट निकाले, यानी वही जो टिपिकल नेचर मैंने आपको बताया वही चीज़ आप मान के चल सकते हो। और इसके अलावा कोई पिच से रिलेटेड न्यूज़ आती है ना आफ्टर टॉस, वो मैं आपको टेलीग्राम पे कन्वे कर दूंगा, फिर उसके अकॉर्डिंग चेंजेस भी हो सकते हैं। अभी जो टीम है हेड टू हेड की बात करें, तैंतीस मुकाबले खेले गए, यॉर्कशायर ने उन्नीस बार, डर्बीशायर ने चौदह बार जीते हैं। लेकिन जो अभी के लिए जो टीम स्ट्रेंथ अगर आप देखोगे ना तो डर्बीशायर थोड़ा सा फेवर रखते हैं क्योंकि उनकी टीम वेल बैलेंस नजर आ रही है। बट यॉर्कशायर की टीम भी कोई खराब नहीं है, बस इनके एक आध जो बॉलर है ना वो फॉर्म में नहीं, अदरवाइज ऑलराउंडर और बैटर्स इनके पास बहुत अच्छे हैं। अगर इनके बॉलर ने एक बॉलर ने भी अच्छा परफॉर्म कर दिया तो ये जो फोर्टी फाइव है ये फिफ्टी फाइव हो जाएगा और फिर यॉर्कशायर के चांसेस ज़्यादा ही जीतने के, क्योंकि यॉर्कशायर ओवरऑल भी डोमिनेट करती है। ठीक है, इसके अलावा दोनों टीम का बैटिंग बॉलिंग स्टाइल देख सकते हो। दोनों टीम ने अभी तक पाँच पाँच मैच खेले हैं, दो दो जीते हैं और तीन तीन हारे हैं। यहाँ पर आप यॉर्कशायर की टीम में देखो चार लेफ्ट हैंडर है, यहाँ पर कोई प्रॉपर ऑफ स्पिनर नहीं है। वेन मेटसन जिन्होंने अभी तक बॉलिंग नहीं डाली है, अगर नीड हुआ स्पिन के लिए कुछ हुआ तो ये बॉलिंग डालते हुए दिख सकते हैं। यहाँ पर मैक्सिमम राइट हैंडर है, दो लेफ्ट हैंडर है यहाँ पे एल्डुप्लो और लुइस रिस, तो उनके सामने वहाँ पे डोमिनिक बेस को बॉलिंग मिल सकती है। इसके अलावा आप यॉर्कशायर की प्लेइंग इलेवन देखते हैं और विद इंपॉर्टेंट प्लेयर, जो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर है पहले आप वो देख लो। जैसे मैंने बोला ना, इनके एक दो बॉलर जो है ना वो आउट ऑफ फॉर्म है। पहले एक देखो, Adam Lyth, David Malan, Michael Revis, Shan Masood, Jordan Thompson, David Wiese और बेन माइक, ये कुछ इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर है। बाकी डोमिनिक बेस और जो जाफर चौहान, ये इनके जो है स्पिनर्स हैं, जो पार्ट टाइम स्पिनर्स हैं, पार्ट टाइम नहीं मतलब ओवर कट जाते कभी कभी, ठीक है। बाकी जो इनके टीम से रिसेंट फॉर्म देखोगे तो एडम लिथ बत्तीस चौबीस कोई बड़ा स्कोर नहीं है, डेविड मलान अच्छी फॉर्म में, माइकल रविस ने अच्छा किया हुआ है, शान मसूद थोड़ा स्ट्रगल कर रहे हैं, थर्टीज में ही स्कोर कर पाए हैं दो मैच में, तीन में फ्लॉप रहे हैं। जॉर्डन थॉम्सन ने अच्छा किया हुआ है, डेविड वीजा ने बहुत अच्छा किया हुआ है, बेन माइक ने भी डिसेंट परफॉर्मेंस किया हुआ है, इवन बीच बीच में इन्होंने अच्छे विकेट्स भी निकाले हुए अगर आप देखोगे तो। इसके अलावा नीचे किसी और का अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है, कुछ ही प्लेयर्स पे इनकी टीम बेस है। अगर इन सब ने अच्छा परफॉर्म किया तो इनकी टीम जीतने में कोई दिक्कत होगा नहीं। इनकी टीम से जो पावर प्ले में बॉलिंग करते हैं और कौन कहाँ पे मतलब डेथ में बॉलिंग करते हैं, देखो डेविड वीजा, डोमिनिक बेस और बेन माइक आ सकते हैं पावर प्ले में। डेथ में इनके पास जॉर्डन थॉम्सन, डेविड वीजा और एमरे वाइस, ये तीन आपको डेथ में दिखेंगे, ठीक है। अब इनकी टीम से जो चार ओवर पूरे डालते हैं, एक तो जॉर्डन थॉम्सन, डेविड वीजा, ये आपको अच्छे खासे ओवर डालते हुए दिखेंगे। उसके बाद चांसेस है माइकल रेविस के, तो ये तीन अच्छे खासे ओवर डालते हुए दिखेंगे। बेन माइक कभी कभार ओवर शेयर कर लेते हैं, बट जनरली ये फर्स्ट इनिंग में डेथ में भी आ जाते हैं। ये तीन के अलावा ना ये भी कभी आपको डेथ में दिख सकते हैं अगर इन तीन में से किसी का भी दिन खराब रहा तो। उसके अलावा जाफर चौहान और डोमिनिक बेस ये आपस में शेयर करते हैं, जैसा भी ज़रूरत रहता है टीम के अकॉर्डिंग, जैसा डिमांड करती है। इसके अलावा ये कुछ बेंच प्लेयर्स है, अगर इनमें से कोई प्लेयर खेलता है तो आप इसका आ, देख सकते हो रिकॉर्ड। इसके अलावा ये यॉर्कशायर प्लेयर का प्लेयर वाइज स्टैट्स है, हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखने मिल जाएगा। लाइक यहाँ से आप बैटिंग से स्टैट्स देख सकते हो और ये बॉलिंग से हर एक प्लेयर का। और जो ऐसे येलो कलर से मेंशनड है वो अच्छा स्टैट्स रखते हैं इनकी टीम से, ठीक है। आ, जैसे कि मान लो आपको किसी प्लेयर का स्टैट्स पढ़ना है तो जैसे बेन माइक का बयालीस मैच की चौंतीस इनिंग में चार सौ तिरासी रन है, बीस का एवरेज है, और बयालीस मैच की तैंतीस इनिंग में तीस विकेट है। तो इनका रिकॉर्ड अच्छा है, इसलिए मैंने इनको येलो कलर से मेंशन कर दिया। बाकी ये प्लेयर्स का आप लोग रिसेंट स्कोर देख सकते हो, लाइक ये इस टूर्नामेंट से पहले का रिसेंट स्कोर है, इस टूर्नामेंट का रिसेंट स्कोर मैंने अभी प्लेइंग इलेवन के साथ दिखा दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे यदि कोई न्यू प्लेयर खेलेगा ना तो आप उसका स्टैट्स पढ़ पाएंगे और रिसेंट स्कोर देख पाएंगे और अंदाजा लगा पाएंगे कि उसको आपको अपनी टीम में रखना है या नहीं रखना है। इसके अलावा दोस्तों अगर अभी तक आपने विजन इलेवन पे Signup नहीं किया तो फटाफट कर लो, Daily Free Giveaways आता है, आज भी दस हज़ार का गिव अवे था श्रीलंका और अफगानिस्तान वाले मैच में, तो आपको फ्री गिव अवे की कमी नहीं होती यहाँ पे, फ्री में आप यहाँ पे खेल सकते हो और पैसे कमा सकते हो और अपने कमाए हुए पैसे को इंस्टेंट विड्रॉल कर सकते हो, डेली मिलता है फ्री गिव अवे। बड़े बड़े टूर्नामेंट्स में ना यहाँ लीडर बोर्ड भी चलता है, जहाँ पे आप लीडर बोर्ड में बड़े बड़े प्राइजेस भी जीत सकते हो।
साथ ही साथ यहाँ पे आपको लोएस्ट एंट्री फीस देखने मिलती है, अलग अलग टाइप के फैंटेसीज खेल सकते हो, एक साथ कई सारे कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हो, वो सारे फीचर्स है जो हमको चाहिए होता है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि यहाँ पे देखो जो ये अदर साइड पे एंट्री फीस है, ये विजन इलेवन की एंट्री फीस है। आपका इतना पैसा बचता है और ये आप ना अगर अदर साइड पे खेलते हो लाइक ड्रीम पे, तो वहाँ पे एक्स्ट्रा पैसा आप देते हो, तो आप क्यों एक्स्ट्रा पे करो, यहाँ पे आप पैसे बचा सकते हो। आपके लिए डिपॉजिट ऑफर भी लेके आए, अगर आप डिपॉजिट करके खेलना चाहें तो ये डिपॉजिट ऑफर भी है, फर्स्ट डिपॉजिट ऑफर है। इसके अलावा अगर आपने डर्बी, अभी हम बात करते हैं डर्बी साइड की प्लेइंग इलेवन, जो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर है लुइस रीस, वेन मैटसन, उसके बाद यहाँ से जैक चैपल, स्क्रीमसो और जमान खान। अगर इनके बॉलिंग, इनका बॉलिंग फ्लॉप होता है ना, तो इनके पास बैट्समैन में लुइस रीस और वेन मैटसन के अलावा और टॉम वुड के अलावा कोई इतना अच्छा खासा बैट्समैन है नहीं, और टॉम वुड के भी ऊपर इतना ज़्यादा ये भरोसा नहीं कर सकते क्योंकि इन्होंने ज़्यादा मैचेस खेले नहीं है, ठीक है। तो ये थोड़ा दिक्कत में आ सकते हैं फिर उस समय। अदरवाइज इनकी टीम वेल बैलेंस नजर आ रही है क्योंकि बॉलर्स में से देखो जैक चैपल का अच्छा फॉर्म है, जमान खान का अच्छा फॉर्म है, यहाँ पे टॉम वुड ने भी अच्छा किया हुआ है। इसके अलावा यहाँ पे वेन मैटसन ने काफ़ी कंसिस्टेंटली परफॉर्मेंस किया हुआ है, लुइस रीस ने डिसेंट परफॉर्मेंस किया हुआ है, हैदर अली थोड़ा स्ट्रगल कर रहे हैं, उसके अलावा मकरने ने थोड़ा डिसेंट सा परफॉर्मेंस किया हुआ है। तो ये चीज़ें आप देखते हुए चल सकते हो। मार्क वुड थोड़ा आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं। इनकी टीम से कौन कहाँ पे बॉलिंग करता है और कितने ओवर की बॉलिंग करता है वो देख लो। जमान खान, मार्क what और जैक चैपल पावर प्ले में, डेथ में जमान खान, स्क्रीम्स और जैक चैपल, ये तीन आपको दिखेंगे, जिसमें से जमान खान ऑलमोस्ट श्योर है कि डेथ में दिखेंगे। जो इनकी टीम से चार ओवर पूरे करते हैं, Mark Watt, Zaman Khan, Jack Chappell, Scrimshaw और मकेरनेन, ठीक है। कभी कभार मकेरनेन और लुइस रीस आपस में शेयर कर लेते हैं, कभी कभी लुइस रीस भी ठीक ठाक ओवर डाल जाते हैं, ध्यान रखना। इसके अलावा इनकी टीम के भी प्लेयर वाइज स्टैट्स आप अगर आप देखना चाहो तो आप यहाँ पे देख सकते हो। हर एक प्लेयर का आपको प्लेयर वाइज स्टैट्स देखने मिल जाएगा। जो अच्छा स्टैट्स रखता है उसको येलो कलर से मेंशन किया हुआ है। टॉम वुड का स्टैट्स थोड़ा देखना, आठ मैच की सात इनिंग में दो सौ बयालीस रन है, चालीस का एवरेज है, और अभी जो दो मैच खेला उसमें भी थर्टी प्लस का स्कोर किया हुआ है। ये अदर प्लेयर्स का स्टैट्स है, जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है उनको येलो कलर से मेंशन किया हुआ है। यहाँ पे आप हर एक प्लेयर का रिसेंट स्कोर देख सकते हो। अगर कोई न्यू प्लेयर खेलता है इनकी टीम से तो उसका रिसेंट स्कोर भी आपको देखने मिल जाएगा। इस टूर्नामेंट से पहले का है, इस टूर्नामेंट का रिसेंट स्कोर मैंने अभी आपको पीछे दिखा दिया प्लेइंग इलेवन के साथ, ठीक है। ये कुछ अदर प्लेयर्स के स्टैट्स हैं, I mean recent score है, आप देखते हुए चल सकते हो, स्क्रीनशॉट लेना है तो भी ले सकते हो। अब थोड़ा हेड टू हेड स्टैट्स देख लेते हैं। जब दोनों टीम एक दूसरे के अगेंस्ट खेलती है, जो हमने स्टैट्स दिखाए ना वो स्टैट्स हम लोग आगे भी डिस्कस करेंगे जब हम टीम बनाएंगे, तो ध्यान रखना। यॉर्कशायर की तरफ से देखो एडम लिथ 26 का एवरेज है, 26 का ही एवरेज will फ्रेन का है, डेविड मलान का भी 26 का एवरेज है। अगर हम बात करें डर्बी साइड की तरफ से तो 30 का एवरेज है वेन मैटसन का, एल डुप्लॉय 29, 38 का एवरेज है टॉम वुड का। टॉम वुड का रिकॉर्ड भी अच्छा है, ध्यान रखना। इसके अलावा यॉर्कशायर की तरफ से बॉलिंग से बात करें मतलब हेड टू हेड में, तो मैथ्यू फिजर छह मैच में नौ, डोमिनिक बेस पांच मैच में पांच विकेट है। इसके अलावा यहाँ से मार्क what तीन मैच में आठ विकेट है, स्क्रीमशॉ तीन मैच में छह विकेट है, मकेरनन तीन दो मैच में तीन विकेट है। यहाँ पे ना मार्क what का फॉर्म अच्छा नहीं है, अदरवाइज इनका रिकॉर्ड काफी अच्छा है। अब हम इस ग्राउंड की बात करेंगे, यानी इस ग्राउंड पर जब मैच होते हैं तो कौन से खिलाड़ी का कैसा रिकॉर्ड है। देखो एडम लिथ का तीस का एवरेज है, जॉनी बेस्टो इकतालीस, बेस्ट सॉरी डेविड मलान बत्तीस, जो कि हेड टू हेड में भी अच्छा था। इसके बाद यहाँ पे विल फ्रेन अट्ठाईस का एवरेज है। यहाँ से वेन मैटसन, इनका भी हेड टू हेड में रिकॉर्ड अच्छा था, चौवालीस का एवरेज है, थर्टी एट टॉम वुड, इनका भी हेड टू हेड में रिकॉर्ड अच्छा था और वेन्यू पे भी अच्छा है, ठीक है। अब बॉलिंग से बात करें इस ग्राउंड पे तो जॉर्डन थॉम्पसन तीस मैच में चौंतीस, मैथ्यू फिशर अट्ठारह मैच में तेईस और बेन माइक चार मैच में छः विकेट है। बाकी कुछ प्लेयर्स का थोड़ा डिसेंट सा रिकॉर्ड है। उसके बाद स्क्रीन शो दो मैच में तीन विकेट है और सबका डिसेंट सा रिकॉर्ड है, आप देखना चाहो तो देख सकते हो। ये कुछ प्लेयर बैटल है, जैसे प्लेयर बैटल में आपको मैं बताता हूँ वैसे इसमें कुछ खास देखने मिलेगा नहीं, जो आपकी स्मॉल लीग की टीम पे इंपैक्ट डाले। ये एक एक बार सब आउट हुए हैं, आप देखना चाहो तो देख सकते हो। जैसे डेविड मलान को मार्क what ने छह गेंदों में एक बार आउट किया और बारह रन दिए। इस प्रकार से आप देखते हुए चल सकते हो। यहाँ पर आप देखो वेन मेटसन को जॉर्डन थॉम्पसन ने 26 गेंदों में दो बार आउट तो किया है, लेकिन रन्स भी 45 दिए हैं, तो स्ट्राइक रेट भी काफ़ी अच्छा है। तो आप देखते हुए चल सकते हो, कुछ खास है नहीं। कीपिंग सेक्शन में हमें मजबूरी में लेना पड़ेगा ब्रुक गेस्ट को, क्योंकि टेटरसेल तो काफ़ी नीचे आते हैं। अब अगर ब्रुक गेस्ट की टीम चेस करे ना तो आप टेटरसेल को लेने का रिस्क ले सकते हो, क्योंकि हो सकता है फिर ब्रुक गेस्ट को उतनी बल्लेबाजी ना मिले, लेकिन रिस्की रहेगा स्मॉल लीग में। ब्रुक ब्रुक गेस्ट ही थोड़े ज़्यादा अच्छे पिक रहेंगे, बेस्ट अभी खेल नहीं रहे। इसके बाद एडम लिथ हिट और मिस टाइप के प्लेयर हैं, बट ये विकेट जो है वो बल्लेबाजी के लिए ज़्यादा अच्छा है, तो आप एडम लिथ को लेके जा सकते हो। हालांकि इनका भरोसा नहीं रहता है, बट फिर भी बैटिंग विकेट पे ये मोस्टली अच्छा स्कोर कर जाते हैं, डेट्स वो मैंने ले लिया। ओवर अटैकिंग के चक्कर में अगर विकेट ना दे तो ये अच्छे पिक रहेंगे। उसके बाद डेविड मलान कंसिस्टेंट स्कोरिंग के लिए जाने जाते हैं और अभी वही दौर चल रहा है इनका, आप देखोगे कंसिस्टेंटली स्कोरिंग किया है, मस्ट पिक रहेंगे। थोड़ा स्पिन के सामने स्ट्रगल करते हैं, बट अगर इसलिए मैंने कहा फर्स्ट बल्लेबाजी है ना तो स्टार्टिंग में शायद उतना स्पिन ना हो, तभी अच्छा खेल सकते हैं, तब इनको कप्तानी भी बना सकते हो। इसके अलावा एल डुप्लोय है तो ठीक ठाक हिटर, लेकिन अभी फॉर्म अच्छा नहीं है, कंसिस्टेंटली रन्स बनाने की क्षमता अभी तक इनमें दिखी नहीं है। रन्स बना लेते हैं, बड़ी पारी खेल लेते हैं, लेकिन वो कंसिस्टेंट तरीके से नहीं आता, इसलिए थोड़े रिस्की पिक रहेंगे। हैदर अली टेक्निकल बल्लेबाज हैं, लेकिन पिछले डेढ़ दो सालों से इनका फॉर्म काफ़ी ख़राब है। दो पीएसएल भी ख़राब गया है। इंटरनेशनल टीम में जब इन्होंने करियर स्टार्ट किया था तो इंटरनेशनल टीम में भी सेलेक्ट हो गए थे, बट उसके बाद इनका ऐसा डाउनफॉल हुआ कि अभी तक ये उभर नहीं पाए और इनका फॉर्म काफ़ी ख़राब चल रहा है। तो स्मॉल लीग में थोड़े रिस्की पिक रहेंगे, बट टेक्निकल बल्लेबाज हैं। अगर ये एक बार लय पकड़ लेते हैं ना फिर बड़ा स्कोर कर सकते हैं, लेकिन अभी तक तो नहीं आया, तो स्मॉल लीग में थोड़े रिस्की पिक। उसके अलावा नीचे टॉम वुड, ये एक ऐसे बल्लेबाज है जो बहुत अंडररेटेड है और इस मैच में आपके लिए डिफरेंशियल पिक का काम कर सकते हैं। जहां पे आपको तीन बल्लेबाज लेके जाना है ना, वहां पे आप पहले तो आप शान मसूद को लोगे, ठीक है, लेकिन मैं कहूँगा कि यार आप टॉम वुड को ले सकते हो अगर इनकी टीम पहले बल्लेबाजी करे तो। टॉम वुड का head to head venue record दो ही मैच खेला है, लेकिन थर्टी प्लस का एवरेज है। ओवरऑल आठ नौ मैच खेला है जिसमें चालीस का एवरेज है और लास्ट दो मैचेज में थर्टी प्लस का स्कोर किया हुआ है, तो आप इनको लेके जा सकते हो। बस एक चीज़ ध्यान रखना, अगर बैटिंग ऑर्डर में ना पहला मैच खेले थे तो वन डाउन आए थे, उसके बाद नीचे थ्री डाउन आ गए, तो बैटिंग पोजीशन थोड़ा ऊपर नीचे है, इसलिए मैंने कहा फर्स्ट बल्लेबाजी में आप इनको कंसीडर कर सकते हो। बात रही शान मसूद की, तो ये भी एक, एक टेक्निकल बल्लेबाज हैं और इनका भी फॉर्म पिछले एक सालों में उतना अच्छा नहीं गया है, पिछला पीएसएल भी उतना अच्छा नहीं गया इनका। और थोड़ा सा अभी वैसे देखा जाए तो इन, इनके जो एबिलिटी है थोड़ा सा समय लेते हैं, उसके बाद पारी को बिल्ड करना जानते हैं और बड़ा स्कोरिंग भी कर लेते हैं। बट दिक्कत ये है कि अभी ना इन्होंने पीएसएल में भी जो पारी खेली इनको स्टार्ट तो मिला लेकिन बड़ी पारी में तब्दील नहीं कर पाए। और यहाँ पे भी पाँच मैच अगर आप देखेंगे तो तीस का इनको तीस थर्टीज़ में आउट हुए हैं। स्टार्ट मिल गया बट बड़ी पारी में तब्दील नहीं कर पाए। हालांकि उसके लिए जाने जाते इन्होंने किया भी हुआ है, ऐसा प्रूफ किया हुआ है अपने आप को कि ये बड़ा स्कोर कर सकते हैं, बट अभी फॉर्म उतना अच्छा नहीं चल रहा है, इसलिए मैंने इनको छोड़ा हुआ है शान मसूद को। बट जहाँ पे आपको तीन बल्लेबाज लेना है, Shan Masood safe option, Tom Wood differential pick, ठीक है, ध्यान रखना कब किस सिचुएशन में आप किसको लेके जा सकते हो। ये टॉम वुड। ऑलराउंडर सेक्शन में Wayne Madsen must have pick, गजब की फॉर्म में है, लगातार अच्छा अच्छा स्कोरिंग कर रहे हैं। अगर इन अगर इनकी टीम ने चाहा सामने लेफ्ट हैंडर्स है तो इनको गेंदबाजी भी मिल सकती है, क्योंकि ये अपनी टीम के इकलौते ऑफ स्पिनर है फिलहाल, अगर जो प्लेइंग इलेवन वही रहा तो। उसके बाद लुइस रीस कुछ ओवर गेंदबाजी कर सकते हैं, प्लस टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी, ये हिट और मिस टाइप के बल्लेबाज है, उत-, उतने कंसिस्टेंट नहीं रहते हैं, लेकिन चूंकि बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों है तो आप इनको अपनी टीम में जरूर लेके जाइएगा। अगर आप रिस्क लेना चाह रहे हो जहां पे आपको पांच ऑलराउंडर लेने की अलाउ नहीं है, वहां पे आप रिस्क लेना चाहो तो लुइस रीस के ऊपर रिस्क ले सकते हो या फिर रेवाइस के ऊपर रिस्क ले सकते हो, ये दो प्लेयर के ऊपर रिस्क ले सकते हो। Otherwise Jordan Thompson must have pick, चाहे कोई भी इनिंग हो, विकेट टेकिंग गेंदबाज है, फर्स्ट इनिंग में तो डेथ में भी आते हैं और अच्छी हिटिंग भी कर लेते हैं। उसके बाद डेविड वीजा, ऐसे प्ले ऐसे कंडीशंस में इनको आप छोड़िएगा मत, यहाँ पर इनका फुल यूज़ होता है, बॉलिंग से भी चार ओवर डालते हैं, डेथ में भी आ जाते हैं, बल्लेबाजी में भी अगर बल्लेबाजी आती है तो most of the time scoring करके जाते हैं। मस्ट हैव पिक इवन कप्तानी वाइस कप्तानी के भी अच्छे मटेरियल जॉर्डन थॉम्पसन और डेविड वीजा। माइकल रेवाइस ठीक ठाक पिक रहेंगे, डिसेंट परफॉर्मेंस करके जा रहे हैं, बल्ले गेंद दोनों से चार ओवर पूरे कर रहे हैं। तो जहाँ पे पांच ऑलराउंडर लेने हैं वहाँ पे तो ये लोग अच्छे पिक रहेंगे, अदरवाइज जहाँ पे आपको चार ऑलराउंडर लेके जाना है वहाँ पे आप लुइस रीस या रेवाइस में से किसी एक को मिस करके टॉम वुड या फिर शान मसूद को लेके जा सकते हो, जिस तरीके से मैंने सिचुएशन एक्सप्लेन किया। डोमिनिक बेस उतने अच्छे ऑप्शन नहीं रहेंगे, ग्रैंड लीग की एक टीम में ट्राई कर लेना। उसके अलावा यहाँ पर देखो Jack Chappell must have pick, first inning में दस में आ सकते हैं, अभी तक तो इन्होंने अच्छा फॉर्म दिखाया हुआ है, ठीक ठाक विकेट निकाल रहे हैं। उसके बाद जमान खान, ये भी ठीक ठाक विकेट निकाल रहे हैं, फॉर्म भी काफ़ी अच्छा खासा है, इन्होंने पीएसएल में भी अच्छा परफॉर्मेंस किया हुआ है, तो मस्ट हैव पिक रहेंगे। फर्स्ट इनिंग में तो डेथ में आते हैं। बेन माइक, अगर इनकी टीम फर्स्ट गेंदबाजी करे तो इनके ऊपर रिस्क लेके जा सकते हो इन प्लेस ऑफ स्क्रीमशॉ, क्योंकि डेथ में आ सकते हैं और ओवर इनके कट जाते हैं, एक, एक आध ओवर कट जाते हैं, बट ये विकेट लेके जा सकते हैं एनी टाइम। उसके अलावा बल्लेबाजी में भी अच्छे खासे हाथ दिखा सकते हैं। तो बेन माइक थोड़े रिस्की होते हैं क्योंकि कभी भी अंडर बॉल हो सकते हैं, बट अगर इन्होंने तीन से चार ओवर करवाए तो विकेट लेने की क्षमता है, प्लस डेथ में भी आ जाते हैं कभी कभार, तो ध्यान रहे। स्क्रीमशॉ की टीम अगर फर्स्ट इनिंग में गेंदबाजी नहीं करेगी तो शायद मैं इनको छोड़ दूं, इनके जगह बेन माइक को लेकर चले जाऊं। मार्क वॉट का रिकॉर्ड, स्क्रीमशॉ भी विकेट टेकिंग बॉलर है, लेकिन ध्यान रखना बस थोड़ा फॉर्म उतना अच्छा नहीं है।
मार्क वॉट का भी फॉर्म उतना अच्छा नहीं है, डिसेंट एवरेज फॉर्म में चल रहे हैं। वैसे देखा जाए इस टीम के अगेंस्ट रिकॉर्ड अच्छा है बट फॉर्म अच्छा नहीं है। नीचे मकेरनन ये आपके लिए एक ट्रंप पिक का काम करेंगे, ग्रैंड लीग में ट्राई कर लेना अगर इनकी टीम सेकंड बॉलिंग करे तो। जाफर चौहान उतने अच्छे ऑप्शन रहेंगे। के लिए जो टीम हो रही है वो कुछ इस प्रकार से, जहां पे कप्तानी मैंने वेन मैटसेन को दिया है, वाइस कप्तानी मैंने डेविड मलान को दिया है। अब जिसकी टीम पहले बैटिंग करे ना आप उसको कप्तानी दे सकते हो, रिवर्स कर सकते हो। दोनों ही अच्छे कैप्टन वाइस कैप्टन है, बैटिंग के लिए अच्छा विकेट है तो मैंने बैट्समैन को ही कप्तानी वाइस कप्तानी दी। अदरवाइज आपके पास डेविड वीजा और जॉर्डन थॉम्पसन जो कि अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, ये लोग भी आपके लिए स्मॉल लीग में अच्छे कैप्टन वाइस कैप्टन है, ऑलराउंड एबिलिटी वाले हैं, ठीक है। स्पेशली जब इनकी टीम पहले गेंदबाजी करेगी क्योंकि दोनों दथ में आ सकते हैं फिर। इसके बाद ग्रैंड लीग में लुइस रीस, एडम लिथ और माइकल रेविस, ये लोग ना ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए अच्छे ऑप्शन है। और Shan Masood, Tom Wood, McKiernan, Ben Mike और एल डुप्लॉय, सबके बारे में आपको मैंने डिटेल में एक्सप्लेन किया है कौन कौन सा प्लेयर किस सिचुएशन में अच्छा पिक हो सकता है। तो इनको ना ग्रैंड लीग में अकॉर्डिंगली ट्राई कर सकते हो एज प्लेयर, स्मॉल लीग में भी कर सकते हो अगर आप रिस्क टेकर हो तो। और इन ट्रम्प पिक्स का यूज़ करते हुए और ये कैप्टन वाइस कैप्टनसी का यूज़ करते हुए आप अपनी ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन बना सकते हो। ये तो मैंने स्मॉल लीग की टीम दिखाई है जो तीन चार मेंबर वाली होती है, ठीक है। अब इस टीम में आ, हम लोग दो बैट्समैन के साथ जा सकते हैं। ये वो वाली टीम है जिसमें हमें तीन बैट्समैन लेने हैं, कंपलसरी है। वहाँ पे सिंपली आप देखो मैंने रिवाइस को ड्रॉप करके शान मसूद को लिया है। शान मसूद की जगह हम टॉम वुड को कब ले सकते हैं वो भी मैंने आपको समझाया। अगर आपको रिवाइस को लेना है तो आप रिवाइस को कैसे ले सकते हो वो भी मैंने आपको समझाया, ठीक है। तो होप करता हूँ आप लोग काफ़ी अच्छा सीखे होंगे और इस टीम में आ, match report, toss report, playing eleven, number of bowlers count करते हुए किस तरीके से आपको चेंजेस करने हैं। और जो ये टॉस रिपोर्ट है, मैच रिपोर्ट है, पिच रिपोर्ट है, प्लेइंग इलेवन है, नंबर ऑफ बॉलर्स है और पोजीशन, बैटिंग पोजीशन, ये सारी अपडेट टेलीग्राम पे हम दे देते हैं आफ्टर टॉस, जो कि फ्री है बिल्कुल। टेलीग्राम से जुड़ जाओ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक है, फटाफट जाओ एंड जुड़ जाओ। वहां पे जुड़ जाओगे तो आपको जो भी फाइनल अपडेट मिलेगी आप अकॉर्डिंगली अपनी टीम में खुद से चेंजेस कर पाएंगे, क्योंकि अगर आपने वीडियो पूरी देखी है तो आपको पता है कौन सा प्लेयर किस सिचुएशन में आपके लिए अच्छा पिक रहेगा और वो सारी अपडेट जो टॉस रिपोर्ट वगैरह है मिल जाएगी, तो आप ईजिली अपनी टीम में चेंजेस कर पाएंगे, खुद से अपनी टीम बना पाएंगे और सीख भी पाएंगे और आपकी टीम अच्छा भी करेगी। तो होप करते हैं आपने वीडियो से काफ़ी कुछ सीखा होगा। अगर सीखा तो एक लाइक जरूर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। लेकिन हाँ, टेलीग्राम से जुड़ जाना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है।